इस सफते अपने महीने का राशन किसी बड़े डिपार्टमेंटल स्टोर से खरीदने की बजाए मोहले की छोटी दुकान से खरीदी है जब से डिपार्टमेंटल स्टोर्स का रिवाज हुआ है बड़े शहरों में लोग अपनी आसानी की खातिर बड़े डिपार्टमेंटल स्टोर्स का रुख करते हैं हाला कि वो departmental store जो हैं उनके घर से उनकी रहाइश से खासे फासले पर होते हैं उमोमन एक एक departmental store करोड़ों रुपए के बजट से तयार होता है और उनकी लाखों रुपए का turn over रोजाना का होता है लेकिन इसका दूसरा मनफी पहलू भी शायद आपकी नजर से कभी महव रहा हो वो ये आपकी पहली जिम्मेदारी आपका महले का दुकानदार भी है वो दुकानदार जो बहुत ही चोटे से बजट के साथ अपने घर बार चलाने के लिए दुकान करता है इसलिए departmental store जरूर जाईए क्योंकि वहाँ पर बहुत सी ऐसी चीज़ें मिल जाती हैं जो आपको दूसरी दुकानों पर नहीं मिलती हैं और वो भी एक च्छत तले लेकिन अपना राशन जो आपके महले की दुकान पर भी मौजूद है काइनिस के अमल के साथ आप उस दुकान पर जाईए और इस बार अपने महीने भर का राशन उस दुकान से लिजिए ताके उस गरीब दुकानदार का घर भी चल सके अगर आपने और आप जैसे दुसरे लोगों ने अपने महले के दुकानदारों को यूँ ही छोड़ दिया तो उनके पास ना इतना पैसा है ना इतने वसाइल कि वो इतने बड़े डिपार्टमन रिस्टोर काइम कर सके इसलिए अपने महले के दुकानदार के मामले में आप पर दो जिम्मेदारिया आएद होती है एक इंसानी भी और दुसरे महलेदारी की भी